Everyone, welcome to my channel, it's me Simran Sahni. आज मैं आपको बताने वाली हूँ syllabus for the class 10 students in a detailed way. तो क्लास 10 स्टूडेंट्स आपका सिलेबस जो है मैं आपको पूरा बताऊंगी। We will prepare our syllabus on the piece of paper so that वो परमानेंटली हमारे दिमाग में जो है स्टोर हो जाए। इस तरीके की एक वो सारी शीट ले लो आप लोग, सारे के सारे बच्चे रजिस्टर ले लो, बीच में एक पार्टीशन करके रजिस्टर के ऐसा पार्टीशन कर दो और यहाँ पे हमें अपने सारे के सारे चैप्टर्स लिखने हैं। चार पेपर लगेंगे आपके, इंग्लिश का, एसएसटी का, बैक साइड में लिख लेना, फिर मैथ्स का, साइंस का और आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट हो गया, and if you are having IT, ठीक है। तो ऐसे हर एक पेपर पे आपको अपना पूरा सिलेबस नोट डाउन कर लेना है। मैं एक एक का डिटेल में कौन सा चैप्टर कौन से टर्म में आएगा भी आपको बताती हूँ। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया पीडीएफ के। सुबह मैंने वीडियो अपलोड करी थी कि खुद से डाउनलोड करना करो अपने फ़ोन में, फ़ोन में भी होना चाहिए और यहाँ हार्ड कॉपी भी होनी चाहिए आपके पास अपने पूरे सिलेबस की। जैसे दिमाग में सिलेबस ना आपका रटा हुआ होना चाहिए। अगर मैं पूछूं कौन सा चैप्टर कौन से टर्म में आ रहा है तो तुम्हें पहले पता हो, मैं कंफ्यूज हो जाऊँ, तुम नहीं होगे, ठीक है। अब tenth students, a major request to all of you कि भाई नाइन्थ वाले बच्चे जो हैं कितना भी पढ़ ले, ठीक है, नाइन्थ वाले बच्चे, इलेवेंथ वाले बच्चे, उनसे मुकाबला मत करना। अगर आपका छोटा भाई बहन नाइन्थ में इलेवेंथ में, उनको मत देखना, ना अपने से छोटे वालों को देखना। हमारा क्या है, हमारा बोर्ड ईयर है गाइस इस साल, तो इसलिए कोई हंड्रेड परसेंट दे रहा है, कोई टू हंड्रेड परसेंट देना है। तुम लोग अपने टेन थाउजेंड परसेंट दोगे और मैं भी तुम्हारे लिए टेन थाउजेंड परसेंट देने वाली हूँ। ये जो एमसीक्यू सिस्टम है और ये सब्जेक्टिव सिस्टम, दोनों में ही हमें हंड्रेड हंड्रेड स्कोर करने हैं, यानी कि फोर्टी फोर्टी मार्क्स के हमारे दोनों पेपर हैं, तो फुल फुल स्कोर करने हैं और इंटरनल असेसमेंट भी। मैंने अब की बार स्टार्टिंग से बोल दिया था भैया हर पेपर में झंडे गाड़ने हमने। अब ये नहीं कि इंटरनल है नहीं पढ़ूंगा, ये नहीं कि यूनिट है नहीं पढ़ूंगा, अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। एंड ये तीन महीने, ये चंद महीनों में ही पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेना है, चाहे वो टर्म वन का हो टर्म टू का। ये गलती मत करना कि टर्म टू का सिलेबस मैं बाद में पढ़ूंगा, नहीं, हाँ सिलेबस कम है, कर सकते हो आप बाद में भी, बट नहीं पहले ही we will not be like that, वो, वो, वो नहीं बनेंगे हम कि भाई धीरे धीरे चल रहे, धीरे धीरे बहुत धीरे धीरे चले, नहीं। तो आप लोग जो है टर्म वन टर्म टू बहुत अच्छे तरीके से दोनों ही सिलेबस को हम जल्दी से जल्दी कवर करने की कोशिश करेंगे। हम अपने आप को नहीं अरे बाद में कर लेंगे, ये अपनी जो अपना माइंडसेट चेंज करना है, बाद बाद और कल आपको नहीं पता है। जैसे मैंने कल एक वीडियो डाली थी, मैंने क्या बोला था, सारे चैप्टर्स को टैग करना है और अटैक करना है। जैसे फ्रेंड्स को पोस्ट में टैग करते हो ना, ठीक है, वैसे ही सारे चैप्टर्स को आज अभी टैग कर लेना, करवा रही हूँ टैग, और उसके बाद उन पर अटैक करना है। कोई और मेहनत ना करो, तुम्हें मेहनत करनी है, क्योंकि ये तीन से चार महीने तुम्हारे टेंथ क्लास की मार्कशीट बनाने वाले हैं। पिछले साल के बच्चों के साथ जो हो गया हो गया, तुम्हारे को जो है इस साल की मार्कशीट मिलेगी, बेस्ट वाली मार्कशीट मिलेगी अगर आप मेहनत कर रहे होगे बेस्ट तरीके से, ठीक है। तो आती है बात आपके term one term two syllabus दीदी लिख लिया, उसके बाद एमसीक्यू वाला पेपर में क्या करना है, तो चैप्टर्स इंग्लिश का भी मैं आपको पूरा दिखाऊंगी। Guys full English class ten syllabus is there on my channel. Description box में मैंने आपको टर्म वाइज लिंक्स दे दिए हैं कि आपको कहीं सर्च भी ना करना पड़े। कोई चैप्टर सर्च भी करते हो letter to God by Simran Sahni डाल दोगे और आपको नीचे एमसीक्यू वीडियो भी मिल जाएगी, ठीक है।
कल आपको नोटिफिकेशन।
एमसीक्यू से मिलेगी तो समझ जाओगे आगे एमसीक्यू का क्या करना है आपको, ठीक है। तो पिछले साल आठ से छः नंबर या सोलह नंबर के एमसीक्यू के लिए हमने पूरे इतने एमसीक्यूज प्रिपेयर करते, इस साल तो आपका पूरा पेपर एमसीक्यू का है, तो सोचो क्या क्या करेंगे, ठीक है।
तो रेडी हो जाओ सारे स्टूडेंट्स, बहुत मेहनत करनी है और इन्जॉय करते हुए मेहनत करेंगे, स्टडी बडी सेशन भी करेंगे, डाउट सेशन करेंगे, लाइव टेस्ट करेंगे, क्विजेस करेंगे। तो get ready and let's see our syllabus. तो चलो ये खुल गया इंग्लिश का syllabus. तो सबसे पहले ये देखो यहाँ टेंथ का ही मैंने ओपन कर रखा है। तो ये रहा आपका इंग्लिश का syllabus, इसको देखते हैं हम बहुत अच्छे से। इंग्लिश का कोड नंबर है 184 एंड, uh, इंग्लिश का Term 1 के syllabus में सबसे पहले आपके रीडिंग सेक्शन में आएगा डिस्कर्सिव पैसेज, ठीक है। उसके बाद CBSE based factual passage with visual interest, statistical data, chart etcetera. तो इसमें या तो कोई फोटो दी होगी, कोई चार्ट दिया होगा, कोई स्टैटिस्टिकल डेटा दिया होगा, उसके बेस पे आपका पैसेज आएगा, then you will be given the questions, ठीक है। Then in writing portion you will be having letter to editor, letter of complaint, letter of complaint official and business, ठीक है। यहाँ आ जाओ, सबसे मेजर पोर्शन ग्रामर, ये किसकी बात हो रही है, आप ये लो, ये हुआ आपका Term 1। Term 1 का इंग्लिश का कॉलम बनाओ यहाँ पे और यहाँ पे लिखना शुरू करो, चाहे एक कॉपी में ही बीच में डिवाइड कर लो पेज को और लिख दो इंग्लिश Term 1 Term 2। तो इंग्लिश के Term 1 में ये दोनों आपने मेंशन कर लिए, राइटिंग स्किल और, अ, आपका रीडिंग में क्या आएगा, आप ग्रामर में आएंगे tenses, modals, subject verb concord, determiners, reported speech, commands and request, statements and questions, ये सब मैं आपको करवा दूंगी, ठीक है। तो अब आगे देखते हैं हम लिटरेचर पोर्शन पे। लिटरेचर पोर्शन की कोई टेंशन नहीं है, ये पूरा का पूरे जितने भी चैप्टर हैं, अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक सेकंड में खुलता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लो, ये सारी VIDEOS मैंने टैग कर दी हैं, यानी कि उनका लिंक पेस्ट कर दिया है। इस वीडियो को, ये जो मैं अभी बना रही हूँ, इसको अपनी वॉच लेटर लिंक्ड कुछ भी करके सेव करके अपने पास रखो कि यहाँ से तुम्हें ये सारे लिंक्स मिल जाएंगे। लेटर टू गॉड मैंने पढ़ा रखा है, 10 से मिनट 15 मिनट की वीडियो है, आई थिंक उससे भी छोटी है, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन है और वीडियो के अंदर सारे एमसीक्यू 1 मार्कर सब हो रहे हैं। ये चैप्टर आपको किस लिए पढ़ना है, एमसीक्यू के लिए पढ़ना है, ठीक है। तो ये चैप्टर का एक्सप्लेनेशन, अब एमसीक्यू आ रहा है तो उसका मतलब ये नहीं कि आप चैप्टर पढ़ोगे ही नहीं, गाइस चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो आप चैप्टर की वीडियो देख लेना, आपका डन डन सारा काम हो जाएगा। Nelson Mandela, Two Stories About Flying, From the Diary of Anne Frank, 100 Dresses 1, 2, Dust of Snow, Fire and Ice, Tiger in the Zoo and the Ball Poem. Term 1 का full syllabus is there on my channel. 3 दिन के अंदर आप ये पूरा syllabus अपना कंप्लीट कर सकते हो। एमसीक्यू के लिए अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये Term 1 के कॉलम में ये सब कुछ भर दो, पूरा सजा दो इसको कि Term 1 में कौन-कौन से आपके चैप्टर्स आने वाले हैं। तो write down letter to God, Nelson Mandela, Two Stories About Flying, From the Diary of Anne Frank, 100 Dresses 1, 100 Dresses 2, Dust of Snow, Fire and Ice, Tiger in the Zoo, The Ball Poem. ये हैं आपके इंग्लिश के Term 1 के चैप्टर जिनको आपको एमसीक्यू के लिए प्रिपेयर करना है। मेरी लास्ट ईयर की एक इंग्लिश ऑन फायर प्लेलिस्ट है, उसमें भी बहुत एमसीक्यू गिवन है, उससे भी पढ़ सकते हो, और बाकी नेक्स्ट धमाका तो तुम्हें मिल ही जाएगा, ठीक है।
अब आते हैं हम इंग्लिश का Term 1 देख लिया। अब ये देखो फुटप्रिंट्स विदाउट फीट बुक में से कौन सा चैप्टर आ रहा है, ये तो हमारी पहली बुक थी ना फर्स्ट फ्लाइट। दूसरी बुक में से चैप्टर आएंगे triumph of surgery, thief story, footprints without feet. ये चैप्टर का नाम है फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, ठीक है। इसमें वो एक साइंटिस्ट है ग्रिफिन नाम का, ठीक है, वो इनविजिबल हो जाता है, उसकी कहानी के बारे में हम पढ़ेंगे। इस पर एक पूरी नॉवल भी है the invisible man H G Wells की। तो आपकी बुक 1 में से जो जो चैप्टर आ रहे थे लिख लिए। अब बुक 2 जो है उसमें से आ रहा है triumph of surgery, thief story, footprints without feet, ये भी एमसीक्यू के लिए आएंगे। इनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। तो बहुत अच्छे तरीके से आपको कुछ नहीं करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से वीडियो देखना, एमसीक्यू क्वेश्चन की वीडियो देखना, डन हो गया काम कंप्लीट आपका। और फिर हम टेस्ट कंडक्ट करेंगे तो आप सुपर श्योर हो जाओगे, केबीसी केबीसी करेंगे इस साल हम, ठीक है। अब आ जाओ आपका Term 2 का syllabus. Term 2 क्या है आपका, डिस्क्रिप्टिव वाला, सब्जेक्टिव वाला, ऐसी ऐसी बी शीट मिलेंगी, उस पर आंसर लिखने होंगे तुम्हारे को, ठीक है। तो 10th स्टूडेंट्स Term 2 में आपका कितना syllabus है, रीडिंग सेक्शन में डिस्क्रिप्टिव पैसेज है, case based factual based question है, फॉर्मल लेटर है, letter of order, letter of inquiry और एनालिटिकल पैराग्राफ। एनालिटिकल पैराग्राफ बहुत ना मुश्किल लगता है बच्चों को, तो उसकी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। वैसे Term 2 का इसको हम सितंबर में अच्छे से करेंगे। तो एनालिटिकल पैराग्राफ मैंने करा रखा है, अगर आपको हाफ के लिए पढ़ना हो तो it is there, letter of order, inquiry, everything is there. अब बात करें अगर हम, अ, अपने ग्रामर की, तो सेम है देखो, mostly tenses, modal, subject verb control, determiner, reported speech, commands and request, statements and questions, सारा आ रहा है आपका ग्रामर में। अब लिटरेचर देखते हैं हम, मेन पोर्शन लिटरेचर में फर्स्ट फ्लाइट में से Term 2, मतलब कि क्वेश्चन आंसर्स आएंगे, लिखना होगा क्वेश्चन आंसर्स को, यहाँ एमसीक्यू नहीं, फुल डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आंसर्स लिखने होंगे। तो Term 2 में कौन कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं, ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया, इसमें बेसिकली 3 चैप्टर है आपके ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया में, अ बेकर फ्रॉम गोवा, एक है कूर्ग वाला चैप्टर और एक है आपका, अ, लास्ट चैप्टर टी फ्रॉम असम करके कुछ है। तीनों चैप्टर मैंने पढ़ा रखे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है। मैडम राइड्स द बस है, सरमन ऑन बनारस पढ़ा रखा है, द प्रपोजल प्ले है, बहुत सुंदर प्ले है, मजाकिया सा पढ़ा रखा है मैंने। Amanda animals, the tale of custard dragon, पूरा Term 2 का syllabus भी इसी समय मेरे चैनल पे अपलोडेड है, गो एंड वॉच, videos हैं, आप जाके पढ़ना शुरू करो। एमसीक्यूज भी है, इंग्लिश ऑन फायर नाम की एक प्लेलिस्ट है, जल्दी जल्दी में उसे पढ़ना हो पढ़ लो, वरना नया कंटेंट तो आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो यहाँ इंग्लिश में भैया पिछले साल का भी यही था, इंग्लिश और एसएसटी तो पक्की मेरे हाथ में है, तो इंग्लिश और एसएसटी में तो 100 में से 100 आने ही आने हैं ईच एंड एवरी स्टूडेंट के। चाहे तुमने कभी सपना ना देखो ना, 100 लाओगे, इस साल 100 ला के दिखाने हैं तुमने। मैं डबल मेहनत करूंगी और तुम 4 टाइम्स मेहनत करोगे, ठीक है। मैं तुम्हें इतना पढ़ाऊंगी इंग्लिश, इतने एमसीक्यू कराऊंगी कि तुम्हारा इंग्लिश का पेपर 15 से 20 मिनट में कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। तो रेडी हो जाओ सारे स्टूडेंट। तुम्हारा काम क्या है, बिना काम में पढ़ाना, तुम्हारा काम क्या है, ये जितनी videos मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टैग करी हैं उनको अपनी वॉच लेटर में सेव करके रखो, उनसे पढ़ना शुरू करो। सारे एमसीक्यू, सारे descriptive answer you will be able to answer. और एक जो प्रॉब्लम होती है खुद से आंसर बना के कैसे लिखे, वो भी हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। अब आके ये सेकंड बुक देखते हैं, फर्स्ट फ्लाइट हो गई, फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में से आ रहा है, making of site, the necklace, the hack driver, Bholi. तो ये सारे चैप्टर भी गाइस मैंने पढ़ा रखे हैं। तो 10th स्टूडेंट्स जिनको नहीं पता कि मैंने Simran Sahni ने इंग्लिश पढ़ा रखी है 10th की, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे चैप्टर्स गिवन है, आप पढ़ना शुरू कर दो। ओके, अब आते हैं जो भी आपका एग्जाम होगा, ठीक है, एमसीक्यू वाला होगा और दूसरा वाला होगा, उसमें रीडिंग सेक्शन 10 नंबर का आएगा, उसमें राइटिंग एंड ग्रामर सेक्शन 10 नंबर का आएगा और लिटरेचर आएगी 20 नंबर की। तो ये 20 नंबर की लिटरेचर के लिए तो पूरी तैयारी हमारी आज से ही शुरू है, फिर ग्रामर की भी करेंगे और रीडिंग की भी, ठीक है। तो टोटल एग्जाम आपके 40-40 मार्क्स के होंगे। कितने मार्क्स के? 40 मार्क्स का ही एमसीक्यू वाला होगा और 40 नंबर का ही आपका कौन सा होगा, वो डिस्क्रिप्टिव, वो जो इसमें सब्जेक्टिव टाइप है, बड़ा वाला, जो आपका कब होना है, अप्रैल में होना है, ठीक है। तो ये 40-40 मार्क्स के आपके दो पेपर होने, यानी कि 80 मार्क्स। अब 80 में से आप कहोगे बाकी के भी तो 20 मार्क्स होते हैं, वो कहाँ जाएंगे? तो वो होंगे आपके इंटरनल असेसमेंट में। इंटरनल असेसमेंट मतलब आपके पीरियोडिकल्स। आपका टर्म वन में भी एक, यानी कि एमसीक्यू वाला भी एक 10 नंबर का पेपर होगा और सब्जेक्टिव वाला भी एक 10 नंबर का पीरियोडिकल होगा। वो स्कूल वालों देख करेंगे, स्कूल वाले नंबर देंगे उसमें। तो अगर आपके स्कूल में कोई इंटरनल असेसमेंट होगा तो वो भी बहुत अच्छे से 10 मार्क्स होंगे।
के आप देना है क्योंकि
विद दिस हमारा इंग्लिश जो है फुल कंप्लीट हो चुका है। अब हम आएंगे अपने नेक्स्ट हमारे सब्जेक्ट के ऊपर, that is SST. Okay okay guys, अब हम आते हैं अपने सेकंड सब्जेक्ट पे, that is SST. SST में कौन कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं आपके? तो टर्म वन का पहला चैप्टर है the rise of nationalism in Europe. History का chapter rise of nationalism in Europe आपको एमसीक्यू वाले एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है। तो we have to study this for the MCQ one, but उसके लिए एक बार चैप्टर का एक्सप्लेनेशन भी बहुत ज़रूरी है। तो अगर अभी तक आपने चैप्टर एक्सप्लेनेशन की वीडियो नहीं देखी है, गिवन है, देख सकते हो, एमसीक्यूज भी गिवन है, you can go and watch it, ठीक है। ये तो आपका पहला चैप्टर ये कौन सा है आपका, rise of nationalism in Europe, ये आपके एमसीक्यू वाले एग्जाम में आएगा। सेकंड आपका ज्योग्राफी की बुक का पहला चैप्टर रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट, ये भी एमसीक्यू वाले एग्जाम में आएगा। उसके बाद ज्योग्राफी की बुक का चैप्टर वाटर रिसोर्सेज, ये चैप्टर जो है यूजुअली इसका ऐसे ही होता है, इसके जितने भी मैप क्वेश्चन हैं आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे, ठीक है, बट जो इसका थ्योरेटिकल पोर्शन है वो आपके पीरियोडिकल्स में आने वाले हैं, यानी कि स्कूल के एग्जाम में। तो ये चैप्टर आपको पढ़ना है, आधा पढ़ोगे आप अपने स्कूल के पीरियोडिकल के लिए, और इसके मैप क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से हमें करना है अपने बोर्ड एग्जाम के लिए। तो बोर्ड एग्जाम में टर्म वन के एमसीक्यू वाले एग्जाम में यहाँ से क्या आने वाले हैं आपके मैप क्वेश्चन, और वो भी हमें गिवन है कौन कौन से मैप क्वेश्चन हमें करने हैं। अब आगे तो वाटर रिसोर्सेज में आपको आप सबसे ज़्यादा फोकस हम किस पे करेंगे, हमारे बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए हमारे मैप क्वेश्चंस पे। फिर आगे आपका चैप्टर फोर एग्रीकल्चर, ये पूरा पढ़ना है हमारे को। तो ज्योग्राफी के कितने चैप्टर हमें पढ़ने हैं, बहुत अच्छे तरीके से दो पढ़ने हैं, उसके बाद ये वाटर रिसोर्सेज है पीरियोडिकल्स के लिए पढ़ेंगे और इसका मैप करेंगे, ठीक है। अब आगे आ जाओ आप सिविक्स में से कौन कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं टर्म वन में एमसीक्यू के लिए, तो पावर शेयरिंग, फेडरलिज्म, दोनों चैप्टर मैंने पढ़ा रखे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, तो आप जाके वीडियो देख सकते हो। पावर शेयरिंग, फेडरलिज्म दोनों पढ़ लेना, एमसीक्यू VIDEOS से प्रिपरेशन कर लेना एंड आपको ये कंप्लीट हो जाएगा। फिर आगे देखते हैं हम हमारा इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स में से डेवलपमेंट बहुत ही सुंदर चैप्टर है ये, ठीक है। इसमें से बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चन आएंगे एमसीक्यू में, that we will do. तो डेवलपमेंट आ रहा है, sectors of the Indian economy, तो यही है आपके चैप्टर्स टर्म वन के। तो कितने चैप्टर्स है, एक, दो, तीन, चार, चार ये हो गए, पाँच, इसको हम छोड़ देते हैं, ये six and this is seven और उसको आधा मान लेते हैं।
इसको अभी हम फाइव
तो ऑलमोस्ट आपको सेवन चैप्टर्स फुल पढ़ने हैं और एक चैप्टर के आपको एमसीक्यू पढ़ने हैं ओके
ओके तो सेवन चैप्टर्स तो फुल पढ़ने और एक करना आपको एमसीक्यू मैप क्वेश्चन के लिए। यहाँ पे आपको मैप की लिस्ट दे रखी है कौन कौन से आपको क्या क्या पढ़ना है। वाटर रिसोर्सेज में बेसिकली एग्जाम के लिए ये सब डैम्स पढ़ने हैं और इनकी जगह याद करनी है। डन एग्रीकल्चर में major rice and wheat areas पढ़ने हैं और largest producers of state sugarcane tea coffee rubber cotton तो आपको मैप पेज भी बता रखा है मैप में यही से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है? ज्यादा फालतू में करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं से करेंगे हम। डन अब आ गया हमारा टर्म टू तो टर्म वन में सारे आपने
आते हैं एसएसटी के टर्म टू पे, यानी कि सब्जेक्टिव पेपर पे। तो यहाँ कुछ बहुत इंटरेस्टिंग सा हो रहा है, ये देख लो। तो नेशनलिज्म इन इंडिया चैप्टर आपको पूरा पढ़ना है सब्जेक्टिव पेपर के लिए बहुत अच्छे से हम इसकी तैयारी करेंगे, ठीक है। अब हिस्ट्री के जो हमारी थीम टू है उसमें दो चैप्टर आते हैं, making of the global world and the age of industrialisation, और इन दोनों में से एक आपको करना होता है। हमेशा यही होता है, इसमें से एक जो आपका स्कूल बताता है बच्चे वो वाला चैप्टर पढ़ लेते हैं, या तो the making of the global world और the age of industrialisation. But guys listen, ये दोनों चैप्टर आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं आएंगे, ठीक है। बोर्ड एग्जाम में ये दोनों चैप्टर नहीं आएंगे, ये एक आएंगे आपके पीरियोडिकल्स में, आपके स्कूल वाले एग्जाम में। आपके स्कूल वाले या तो आपको ग्लोबल वर्ल्ड कराएंगे या इंडस्ट्रियलाइजेशन कराएंगे, जो भी एक वो कराएंगे वो अपने पीरियोडिकल्स में उसका टेस्ट लेंगे, ठीक है। तो आपको इन दोनों में से एक चैप्टर पढ़ना तो पड़ेगा, जो आपका स्कूल वाला बताएंगे वो पढ़ना पड़ेगा, बट पीरियोडिकल्स के लिए। जो बोर्ड एग्जामिनेशन है उसमें ये दोनों चैप्टर नहीं आएंगे। जो आपका एम, आपका जो सब्जेक्टिव वाला, जो अप्रैल में आपका पेपर होना है जिसमें आप बी शीट पे ए शीट पे लिखने वाले हो, उस पेपर के अंदर आपका नेशनलिज्म इन इंडिया के अलावा हिस्ट्री में से कोई चैप्टर नहीं आएगा, समझ गए। ये दोनों चैप्टर जो हैं making of the global age of industrialisation, इनमें चॉइस है, आपके स्कूल वाले दोनों में से एक कराएंगे और ये पीरियोडिकल्स में ही आएगा, बोर्ड एग्जाम में ये चैप्टर्स नहीं आएंगे। तो इनको पढ़ना, बट स्कूल वालों से पूछना, मैम आपका हमें पीरियोडिकल्स में कौन सा चैप्टर पढ़ाना है, जो चैप्टर वो पढ़ा रहे होंगे उसी को पढ़ना पीरियोडिकल्स के लिए। बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए सबसे अच्छे से प्रिपेयर करना है नेशनलिज्म इन इंडिया को। पीरियोडिकल्स के लिए भी पढ़ना जरूरी है, क्यों? क्योंकि पीरियोडिकल्स के भी नंबर हमारे इंपॉर्टेंट है इस साल। तो यहाँ समझ गए इसका बस यही ज्योग्राफी का chapter mineral and energy resources, इसको लिखो आप अपने टर्म टू के कॉलम में।
हमारा ज्योग्राफी एक
बट आगे एक चीज़ और मेंशन कर लो कि टर्म टू में इसके सिर्फ मैप क्वेश्चन ही प्रिपेयर करने हैं। ये चैप्टर आपको स्कूल में पूरा पढ़ाया जाएगा, बट ये चैप्टर जो है पीरियोडिकल्स में आने वाला है, इसके थ्योरेटिकल एस्पेक्ट जो है वो पीरियोडिकल्स में आएगी, बट बोर्ड एग्जाम में इसके सिर्फ और सिर्फ मैप क्वेश्चन आएंगे। तो ये चैप्टर हम लोग बोर्ड एग्जाम में क्या पढ़ के जाएंगे इसका, जब आपका अप्रैल में बोर्ड एग्जाम होना होगा तो आप इस चैप्टर के सिर्फ मैप क्वेश्चंस करके जाओगे। अगर आपके स्कूल में ये पीरियोडिकल्स होगा तो आप इस चैप्टर को फुल पढ़ोगे, ठीक है। आगे देखते हैं मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, ये पूरा पढ़ना है, बहुत अच्छे से लिखो गाइज। यही चीज़ आपको आपको कन्फ्यूजन रहेगा कि पूरा चैप्टर पढ़ूँ या खाली मैप पढ़ूँ, तो ये मैन्युफैक्चरिंग, अब आता है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज फुल पढ़ना है, मैप भी पढ़ना है, थ्योरी भी पढ़नी है इसकी। नेक्स्ट हो गया life lines of national economy, full पढ़नी है आपको ये चैप्टर भी, ठीक है। अब आते हैं आपको टोटल कितने चैप्टर्स पढ़ने हैं।
ज्योग्राफी में हम अपनी
ये वाला चैप्टर जो है हमारा, इसके पास मैप पढ़ना है हमें एग्जाम के लिए, बोर्ड एग्जाम के लिए, manufacturing industries and life lines पूरा पढ़ना है, तो टू चैप्टर्स फुल और एक के मैप, बट वो चैप्टर आपको पीरियोडिकल्स के लिए स्कूल वाले प्रिपेयर कराएंगे, ठीक है। अब आगे आते हो सिविक्स के ऊपर। सिविक्स में आपके दो चैप्टर आ रहे हैं, फुल फुल पढ़ने हैं, यहाँ कुछ गिवन नहीं है कि पीरियोडिकल है या ये है वो है, तो फुल फुल पढ़ना है। Political and outcomes of democracy subjective question के लिए लॉन्ग आंसर्स के बहुत अच्छे प्रिपरेशन करेंगे हम यहाँ से। अब आ जाओ आपका लास्ट कौन सा है हमारा, ये इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स में आपके दो चैप्टर आएंगे आपके सब्जेक्टिव पेपर में, money and credit, globalisation and the Indian economy. तो विद दिस हमारा ये कंप्लीट हो गया है टर्म टू का सिस्टम भी पूरा मैंने आपको बता दिया। ये है मैप क्वेश्चन, जैसे कि मैंने आपको बताया है दैट नेशनलिज्म इन इंडिया से कौन कौन से मैप आ सकते हैं, मिनरल एंड एनर्जी रिसोर्सेज जिसका सिर्फ मैप आना है आपके एग्जाम में, तो ये गिवन है। और यहाँ देख लो सारे के सारे मैप आइटम्स आपको गिवन है, और जब आपका एग्जाम होंगे और जब मैं आपको मैप क्वेश्चंस कराऊंगी तो यहीं से देखिए हम लोग आपके मैप क्वेश्चंस की प्रिपरेशन करेंगे। तो यहाँ आपका SST and your English का सिलेबस हो गया कंप्लीट। आई होप आप लोगों ने टर्म वन टर्म टू के कॉलम में इसको अच्छे से लिख लिया होगा। अब हम देखते हैं हमारा साइंस का syllabus.
Okay,
तो अब हम आते हैं साइंस पे। अब देखो साइंस वाले कॉलम में हमें बहुत अच्छे से दिखा रखा है हमारे इंटरनल असेसमेंट के लिए हमें क्या क्या कितने मार्क्स का प्रिपेयर करना है। तो टर्म वन और टर्म टू थ्योरी के कौन से चैप्टर्स है अभी वो मैं आगे बताती हूँ। आपका term one and term two का जो पेपर है वो टोटल एट्टी मार्क्स के बनेंगे, यानी कि फोर्टी मार्क्स का आपका एमसीक्यू वाला पेपर होगा और चालीस नंबर का ही सब्जेक्टिव वाला पेपर होगा आपका, ठीक है। तो ये हो गया अस्सी नंबर। अब बाकी के जो आपके ट्वेंटी मार्क्स है वो हमें कहाँ से मिलेंगे? एक आपके इंटरनल असेसमेंट जो टर्म वन में होगा, यानी कि अभी कुछ दिनों के बाद होगा आपका ये इंटरनल असेसमेंट टर्म वन जो होगा उसके दस नंबर होंगे, ये स्कूल वाले देंगे ये दस नंबर। स्कूल में कोई टेस्ट होगा, वाई वा एनीथिंग उससे रिलेटेड ये हो सकता है। और दूसरा हो गया आपका इंटरनल असेसमेंट टू, ये भी स्कूल में होगा आपका, एंड ये भी आपका कितने मार्क्स का है, this is also your ten marks का, ये भी स्कूल से मिलेंगे। ओके, तो जो पीरियोडिकल्स के लिए जैसे चैप्टर गिवन है ना आपको कि ये पीरियोडिकल के लिए पढ़ना है, तो उसे भी हमें अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। वाई? बिकॉज ट्वेंटी मार्क्स जो है हमें यहाँ से मिलेंगे, ठीक है। ग्रैंड टोटल हमारा हंड्रेड बन गया। ओके ओके, तो क्लास टेन स्टूडेंट्स आपका हम साइंस का सिलेबस देखते हैं। तो सबसे पहले केमिस्ट्री का चैप्टर गिवन है, chapter one chemical reaction and equation, ये टर्म वन यानी कि एमसीक्यू वाले एग्जाम के लिए पढ़ना है। Second chapter acids bases and salt, ये भी आपका कौन से एग्जाम में आने वाला है, एमसीक्यू वाले पेपर में। Third chapter metals and non metals, ये भी एमसीक्यू में आएगा आपका। इसमें से यहाँ पे आपका कुछ कुछ डिलीटेड है तो वो हम बाद में समझेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसे पेस्ट कर दूंगी कि कौन कौन से आपके टॉपिक्स हमें, ये जो यहाँ पे गिवन है इन टॉपिक्स को हमें अच्छे से पढ़ना है। तो ये तीनों चैप्टर हमें एमसीक्यू के लिए प्रिपेयर करने हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में साइंस प्लेलिस्ट गिवन है, इसके सारे एमसीक्यू मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, ठीक है। अभी न्यू भी बनेंगे बट अभी के लिए अगर आपको पढ़ना है तो you can watch it from there. अब आते हैं हम बायो के ऊपर। तो बायो में से लाइफ प्रोसेसेस जो है आपका पूरा का पूरा चैप्टर ये एमसीक्यू वाले एग्जाम में आने वाला है। अब आते हैं हम नेक्स्ट नेचुरल फिनोमेना, यानी कि अब यहाँ फिजिक्स पे आ गए हैं। लाइट चैप्टर जो एमसीक्यू के लिए आएगा तो इसको बहुत अच्छे से पढ़ना, लाइट चैप्टर को एमसीक्यू के लिए अच्छे से प्रिपेयर करेंगे हम। And human eye and the colourful world, ये जो आपका चैप्टर है ये आपका आएगा किसमें, एमसीक्यू वाले में बायो का ये जो चैप्टर है। पिछले साल human eye and colourful world में से हमारा जो है ह्यूमन आई डिलीट हो गया था। आई थिंक सो इस साल भी यही है बिकॉज uh, यहाँ पे refraction of light through prism, dispersion of light, scattering of light, application in daily life. हाँ, तो कलरफुल वर्ल्ड ही पढ़ना है, ह्यूमन आई का नहीं पढ़ना है। तो यहाँ पे भी देखो इस चैप्टर में से भी डिलीटेड है, ये पढ़ने हैं हमें एमसीक्यू के लिए। तो लिख लो अपने टर्म वन में कौन कौन से चैप्टर पढ़ोगे। Chemical reaction and equation, acid bases and salt, metal and non metal, और क्या हो गया life processes, light, human eye and colourful world, उसमें से भी ह्यूमन आई हट चुका है, सिर्फ कलरफुल वर्ल्ड के बारे में हमें पढ़ना है। अब आगे देख लो आप टर्म टू यानी कि पूरा सब्जेक्टिव पेपर, बड़े वाले एग्जाम के लिए क्या क्या पढ़ना है आपको। तो कार्बन एंड कंपाउंड्स हमें बड़े वाले एग्जाम के लिए पढ़ना है। ऐसे बोल देते हैं ना अपनी लैंग्वेज में, बड़ा वाला एग्जाम छोटा वाला एग्जाम, एमसीक्यू को छोटा वाला एग्जाम बोल देते हैं और दूसरे वाले को बड़ा वाला एग्जाम, कि भाई हमारे को सब्जेक्टिव और ये आराम से हो जाए हमारा। तो बड़े वाले एग्जाम के लिए, सब्जेक्टिव एग्जाम के लिए केमिस्ट्री में से कार्बन एंड कंपाउंड पढ़ोगे, फिर पीरियोडिकल क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, और बायो में से how organism reproduce, reproduction, heredity and evolution. अब यहाँ पे भी आपका कुछ कट है, हेरिडिटी, मेंडल्स कंट्रीब्यूशन, यहाँ पे भी हेरिडिटी वाला पोर्शन ही पढ़ना है, इवोल्यूशन वाला पोर्शन इस साल डिलीटेड है आपका। तो यहाँ पे भी देखो ये चैप्टर नाइन का भी हाफ आ रहा है ना, हेरिडिटी पढ़ना है, इवोल्यूशन नहीं पढ़ा रहे हैं आपको, और ये आएगा आपका सब्जेक्ट है बड़े पेपर में। फिर आ गए हम हमारे फिजिक्स पे। फिजिक्स में electricity, magnetic effects of current हमें पढ़ना है, ठीक है। तो ये पूरा लिख लो आप। कितने चैप्टर पढ़ने हमें टर्म टू के लिए? पहला दो चैप्टर हमारे केमिस्ट्री के, दो चैप्टर बायोलॉजी के और दो चैप्टर फिजिक्स के। अब ये आता है लास्ट चैप्टर आपका आर एनवायरनमेंट, ये बहुत क्यूट सा चैप्टर है, आर एनवायरनमेंट और मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज।
ये हमारा
ये चैप्टर थोड़े से ना हमारे बेसिक बहुत अच्छे लगते हैं, जैसे बायोटिक एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, एनवायरनमेंट से रिलेटेड आपके चैप्टर्स हैं ये। तो ये दोनों जो चैप्टर्स हैं यहाँ क्लियर इन्फॉर्मेशन गिवन है, ये दोनों चैप्टर बोर्ड एग्जाम में नहीं आने वाले, ना ही एमसीक्यू वाले में, ना ही हमारे बड़े पेपर में, सब्जेक्टिव पेपर में। ये दोनों एग्जाम का क्या सीन है, ये इन्होंने बोला आपके पोर्टफोलियो के, आपके इंटरनल असेसमेंट के लिए अच्छे हैं, आपको उनमें से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो अगर आपके स्कूल में ये चैप्टर कराए जा रहे हैं तो इन्हें कर लेना इंटरनल एग्जाम के लिए, ठीक है। तो इनके हम एक्स्ट्रा क्वेश्चन कर लें, यहाँ देख सकते हो आप। Learners are assigned to read the below listed part of unit five. They can be encouraged to prepare a brief write-up on any concept in this unit in their portfolio. जो आपका पोर्टफोलियो बोलने का हो सकता है इस चैप्टर में से पोर्टफोलियो बनाने को बोल दे, बट ये जो आपका एग्जाम है बोर्ड का उसमें ये नहीं आने वाले हैं। तो यहाँ आपके प्रैक्टिकल्स की भी गिवन है, क्या क्या आपको आना है। अब आते हैं हम लास्ट मैथ्स के ऊपर। तो अब आते हैं मैथ्स के ऊपर। तो मैथ्स में आपका जो है गिवन है ये चैप्टर्स, और मैथ्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूँ। मैथ्स का सिलेबस जो है मैं आपको नहीं समझा रही हूँ, आप खुद से नोट डाउन करके लिखो, आपके जो फेवरेट टीचर हैं उनसे आप समझ सकते हो। बिकॉज मैथ्स जो है देखो आई डोंट टीच मैथ्स, तो आप मैथ्स का सिलेबस जो है अपने टीचर से समझना, कौन से चैप्टर्स का भी कुछ है, कुछ डिलीटेड है, तो मैथ्स का सिलेबस जो है आप अपने टीचर से समझोगे, any on YouTube, on your स्कूल टीचर या ट्यूशन टीचर, उनसे आप मैथ जो है अच्छे से समझ लेना। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाली हूँ जिससे आप पेपर पे नोट डाउन मैथ्स का सिलेबस अच्छे से कर लेना। मैथ्स की अगर मैं आपको बात बताऊँ गाइज, मैं बहुत डरती थी मैथ्स से when I was in class 10, but मेरे बहुत अच्छे नंबर आए थे मैथ्स में, नंबर आए थे मैथ्स में।
बहुत अच्छे ओके।
मैं डरती थी बट भाई मैंने बहुत प्रैक्टिस करी मैथ्स की, बहुत प्रैक्टिस करती थी, प्रायोरिटी पे मेरी मैथ्स रहती थी, ठीक है। डेढ़ दो घंटे घर पे, एक घंटा ट्यूशन में, और मेरे जो फ्रेंड्स होते थे उनसे भी मेरा यही होता था भाई तुम, मैं एक बार अपने मैम से पढ़ ली, एक बार फ्रेंड से भी समझ लेती थी, ठीक है। तो इस तरीके से अब मैं आपकी फ्रेंड हूँ, मैं आपको मोटिवेट करूँगी मैथ्स पढ़ने के लिए और प्रैक्टिस करने के लिए। खुद की टिप्स बताऊँगी कैसे मैंने जो है मैथ्स में इतना अच्छा स्कोर करा था, दो मुझे मैथ्स से डर लगता था, ठीक है। तो everything I will be sharing with you. तो सिलेबस जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लेंगे, उन्हें आप नोट डाउन कर सकते हो। यहाँ पे जो है आपका सारा सिलेबस मैंने बता दिया है, English, S S T and your science and maths आप खुद देखोगे। अब बात आती है हिंदी की और आपके लैंग्वेज सब्जेक्ट की, अगर फ्रेंच है, संस्कृत है, I had French when I was in class 10, मेरी फ्रेंच थी, तो इस साल देखेंगे फ्रेंच स्टूडेंट्स को भी मैं हेल्प करने की कोशिश करूंगी। तो अब आते हैं ओके, तो अब with this we are ending this video. आपको इंग्लिश एस एस टी बेहतर फोकस मेरा अभी ये है, इंग्लिश एस एस टी आधे से ज़्यादा सिलेबस है, टर्म 1 का पूरा सिलेबस है इंग्लिश का भी, एस एस टी का भी, टर्म 2 का तो इंग्लिश का तो सब कुछ है। ओके गाइस, तो इंग्लिश में जैसे मैंने तुम्हें बताया है झंडे गाड़ के आने तुमने एस एस टी में भी, और साइंस के एम सी क्यू क्वेश्चंस की सारी सीरीज की मैंने देखनी शुरू कर दो, नई नया नोटिफिकेशन तुम्हें कल मिल जाएगा। ओके, तो with this bye bye, take care, best of luck all my students. कोई क्वेरीज है tell me down in the comment section. Link दे दिया है मैंने आपको पीडीएफ का, अब उतारना नोट डाउन करना शुरू कर दो एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।